हेलो फ्रेंट्स, कार के इंटीर को क्लीन करना थोड़ा सा मुश्किल काम होता है और साथ में अगर हम देख लें कि रूफ को, तो रूफ के लिए और ज्यादा लोग परिशान होते हैं सुचते हैं कि इसको शायद ड्राइ क्लीन पर ही देना पड़ेगा और वही लोग उसको अच्छे से कर पाएंगे लेकिन आज की वीडियो स्पेशल होगी मैं दिखाऊंगा आपको DIY कैसे आप इसको कर सकते हैं अल्रेडी मैंने इसके उपर वीडियो बनाई थी लेकिन आज की वीडियो थोड़ी से अलग है क्यों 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 क्योंकि आज मैं यूज कर रहा हूँ एक तो easy का यह है easy woolen wash के लिए जो हम घर में यूज करते हैं वो easy और दूसरा मैं क्या यूज करूँगा दूसरा यूज करूँगा 3M का foaming interior cleaner और इस cleaner के उपर भी दोनों के उपर अलग-अलग मैंने वीडियो बनाई हूँ है लेकिन आज की वीडियो अलग क्यों है क्योंकि आज मैं एक ही कार में दोनों प्रोड़क को apply करूँगा apply करने का तरीका भी दिखाऊँगा और साथ में आप लोग देख पाएंगे कि कौन सा प्रोड़क ज्यादा अच्छी क्लिण करता है कौन सा प्रोड़क में टाइम कम लगता है कोशिश करूँगा कि कम से कम शॉट टाइम में आपको दिखाऊँ दोनों चीजों का रिजल्ट और सबसे पहले इजी को यूज़ करते है इजी यूज़ करने के लिए देखे मैंने लिया एक पाउच ये पाँच रुपे वाला और एक मैंने साथ में स्पंज का एक टुकड़ा लिया है और 300 ml के बास पास पानी है और इसमें मैंने क्या किया इजी को पूरा मिक्स कर दिया स्पंज दो था स्पंज हमारा क्रियेट करेगा फोम फोम क्रियेट करने के लिए सिंपल इस तरह से आपको दबाना है और बहुत गाड़ा एक फोम बनके आपका तयार हो जाएगा अब एक चीज़ और ध्यान रखने किये फोम आपका उपर है पानी आपका नीचे है दूसरी इंपोर्टेंट चीज़ है आपके लिए सॉक्स यह सॉक्स होना जरूरी है सॉक्स काम करेगा हमारे रब करने के लिए और माइक्रो फाइवर टावल मैंने यहापे यूज किया सॉस्ट पन का माइक्रो फाइवर टावल Microfiber towel से आपके जो result है वो बहुत अच्छे result आते हैं और हमारी जो roof है उसके उपर lins वगरह भी बनते नहीं है अब चलिए start करते हैं सबसे पहले foam क्या करना होगा उपर से मिलेना है उपर से foam लिया और ये foam सबसे पहले में लगाऊंगा उन एरिये पे जहांपे के ज़्यादा dirt लगी है ज़्यादा dark dabbे निशान लगे हुए फिर जब हम second time पूरी roof को करेंगे तो फिर इसके उपर से वो cover हो जाएगा और ये बराबर match हो जाएगा रब कर सकते हैं इसको कोई issue नहीं है लेकिन हहां wrap भे आपको कैसे करना है बिल्कुल एक हिसाब से wrap करना ऐसा नहीं कि आपने कपड़े की तरह सको धो दिया बिल्कुल ऐसा नहीं करना है जब आप डबे से form ले रहे है तो उपर का हिस्ता जो ऐफो में नीचे पानी है क्योंकि माइक्र फाइबर टावल अप यूज करेंगे तो इसके उपर लिंट्स वगर आने के चांस नहीं रहते हैं अब हमको दुबारा ये फोम बनाना है और अच्छे से बना के सिर्फ उपर से फोम लेना है देखिए इतना फोम गाड़ा बन गया और मैंने लिया है अपने सॉक्स में और इसको ऐसे लगा दिया मैंने रब करूंगा तक कि अच्छे से स्प्रेड हो जाए और अच्छे से क्लीन कर पाया और उसके बाल माइक्र फाइबर टावल लेके मुझे इसको क्लीन कर देना है इक satu-fisसा लेना एक लेकर लेके क्लीन कर रहा हम यह ऊसा नहीं कि पूरे पाट मैंने एक षाथ लगा दिया पूरे इससे पर लगा दूगा तो होगा क्या कि वह पूरा ड्राइब ने लगेगा तो मुझे एक हिस्ता लेना है वहां लगाना है वाइब कर ल्गाए फिर दू और पूरे एरिये पे एक सीधा सीधा चलाना है, जैसे हम लोग कंगी करते हैं, कॉम करते हैं, सेम उस तरह से, अब आप फाइनल चला रहे हैं, यह देख रहे हैं, फाइनल होगा इससे यह, कि जब यह सूखेगा, तो सूखने के बाद इसमें ज़रा से भी लिंट नहीं दिख यह क्लीन हो चुका है, आदा इससा बाकी है, इसको हम करेंगे यहां से, अब हम अपने 3M से, यह पार्ट जो बाकी था, यह देखिए, यह है 3M, और 3M फार्मिंग क्लीनर में थोड़ा सा इजी है, यूज करने के लिए, उसका नाम इजी है, लेकिन इसको करना इजी है, यह बनाने के बाद, अब इसको मैंने रब किया, रब करना इसमें भी पढ़ेगा, आपको रब करना वहां पे भी पढ़ेगा, फर्क सरिफ इतना है, कि हमको यहां पर फोम बनाना नहीं है, फोम बना बनाय मिला है, लेकिन रिजल्ट कैसा है, वो अभी आगे हमको पता चल क्लिनिंग किसकी जादा अच्छी है 100 ने जादा अच्छी कि है और रही बात इजी की साइड़र एक्ट तो इजी का कोई साइड़र ऐसा कुछ है नहीं मैं हमेशा से यूस करता है और 3m कभी ऐसा कुछ इफेक्ट नहीं है लेकिन हा ठीयम का इफेक्ट यह है यह जो foam वाले cleaner होते हैं इसको apply करते हैं आपको mask जरूर लगाना है मैंने देखिए mask apply किया हूँ है और mask लगाएंगे तभी इसको use करना और दरवाजे खोल के करना है जितने भी door हैं ऐसा नहीं कि आपने door बंद कर रखें तब आप इसको use करना है door खोल दीजे और तब इसको आप apply किजे आप दूसरी side का भी step कर लेंगे same way से step दोनों के एक जैसे foam लगाना है rub करना है और तीसरा step आपका microfiber table से wipe करना है किया क्या मैंने part wise किया एक साथ पूरा नहीं किया half part एक बर यानि कि आप उपको सूखने नहीं देना है foam को इतना समझ लीजे अगर आप पूरे पे एक साथ foam मार देंगे तो क्या होगा क्या पूरे को रब नहीं कर पाएंगे एक तरफ फोर्म सूखने लगेगा तो इसलिए part wise कीजी 3M से रब करने में डिफरेंस मुझे इतना फील हो रहा है कि यह जो रब करना मुझे कम पढ़ रहा है easy के साथ थोड़ा सा जाधा करना पढ़ रहा था इसकी थोड़ी से खुश्बू अच्छी आ रही है smell अच्छी है 3M की और easy को अगर देखें तो उसमें से भी कोई ऐसी बदबू तो नहीं आती है खुश्बू उसमें से भी आती है लेकिन इसकी थोड़ी सी जाधा अच्छी लगती है और final result cleaning वो आपके सामने है cleaning आगे का हिससा 3M और पीछे का हिससा easy कोई बहुत जाधा बड़ा difference नहीं है लेकिन price में बहुत बड़ा difference है फिलाल ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो like जरूर करके जाएगा मिलूँगा next वीडियो में ऐसी किस interesting topic के साथ thanks for watching